प्राण बायू, स्वास रा आत्मा मा एक आरका समय को सम्मंद कहस्तो छा। योगी हरू लामु समय समन गुफामा या कहीं बंद भायर, जहां अक्षिजन को मात्रा अत्य धिक कम होंचा। तेस्तो ठाउमा पनी लामु समय ध्यानमा बसे को प्रसंग हरू आउचा। कथी मानी शरूत, जमिन मुनी पनी बसेर, बक्सामा बसेर, कोने बाकस्मा, बंद भायर अपनी ध्यान गरेको भने, प्रसंग हरू आउचा। आमी चाहिए एकेशन स्वास्न भय बास्न सागते हैं। यह स्वास्त्र प्राण अथबाद जीवन सको सम्मंद कहो। जुँदर प्रस्नाशा। स्वास्त्र यानिकी हावा, हावा मा सबी कुराहरू मिश्ये कहोंचा। हावा मा तव ऑक्षिजन पनीचा, कारणा अक्षाइड पनीचा, हावा मा प्राण भायू पनीचा, सबी कुराचा। अक्सिजन उर्जा र प्राण उर्जा फारक हो, इफारक फारक उर्जा आरु होन। र इफ उर्जा नभैकना हामी ब्रासन शागदेन। हामरो जीवन को मुल इंधान हो, चाहीं छे। तर इंधान तेती खपत होंच जती हामी गाड़ी दवड़ाँ छे। जस्तो यवटा गाड़ी चलायों, गाड़ी इस्टार्ट मातरी भायको छे, दवड़ियको छाईन वनी, थोरे इंधान खपत करचे। तर गाड़ी इस पीट मा दवड़ियको छे वनी, बड़ी इंधान खपत करचे। आमरों सरीर पने त्याई हो, प्राण उर्जा जीवन को इंधान हो, प्राण उर्जा नवेई, ऑक्षिजन उर्जा नवेई, जीवन चलना सक्देना। तर बेक्ति जवा द्यानस्त होंचा, गहिरों द्यान मा रहांचा, एसको अर्था इस्तिर होंचा। द्यान भन्नो रा इस्तिरता भन्नो, द्यान भन्नो रा धाईरियता भन्नो, एवटे कुरा हो। द्यान को अबस्तामा सरीर चंचल होंदैना, सरीर इस्तिर होंचा। जुन वेलामा सरीर इस्थी रहां छा, तो वेलामा स्वास को, ऑक्षीजन को प्राण उर्जा को खपत अत्य दिक निवन हों छा तेस कारनले थोरे हावा भाय पनी, थोरे ऑक्षीजन भाय पनी फुक्षा सामन ने बेक्ती चुपचाप लागर बसे को छा पनी, एक पटक मा अथावा एक मिनेट मा पंद्र दही सत्र पटक स्वास लिन छा तेही बेक्ती दोडी रहे को छा, काम गरी रहे को छा, तो वेलामा पचा साथी पटक समन पनी स्वास लिना साक्षा एक मिनेट मा एक सेकंड मा एक पटक स्वास्रेने इस्तितिफिनी बनना साक्षा रा एक मिनेट मा मात्राई 15 देही 7 पटक मात्ते स्वास्रेने इस्तितिफिनी बन्चा त्यो पनी दौडिनिदा जती बड़ी स्वास लेंचा बस्ता खेरी तेती निदेने फेरी थोरे लेंचा कती अक्षिजन को फरक परे होला काम गर्दार न गर्दा धेरी फरक पर चा रजब शामनने अवस्तामा बेक्ती पंद्र देही सत्र पठक स्वास रेंचा चुप लागर बशे को चा बने दियानमा चा बने ये स्वास को मात्रा घर दे जांचा अजय इस तेर बशेव आफु भित्र गायो आमरा इंद्री यहरू बाइर जांचान आफु भित्र को अर्था आमरा इंद्री यहरू बाइर जांचान बाइर को कुरा थाहा होंचा बाईरे को खुरा थाव आयो कि तेसको असर बित्र पर्चा रहमरु मनु भाव उत्तेजित हुँछा मनु भाव उत्तेजित भायो 25 है फेरी ऐक्सीजन बड़ी चाये अज़ा वेले मा चुपो लागर बशे गोछा भानि पणी ऐक्सीजन को खपट बढ़ी हुँछा श्वास फोलना थाल च, ऑक्सिजन बड़ी चाहिन च, किने भने हमरो मस्तिक्स ले सब बंदा बड़ी उर्जा खपद गर च, रजब कुने कुरा बाईर देख सम तेशको प्रभाव मस्तिक्स में पर च, और बड़ी बंदा बड़ी उर्जा चाहिन च, रजब हमरो फेरी सामनने अवस्तामा हो, एक मिनिट मा स्वास फेरने गती, जब बड़ी शांता हुन च, यानि कि भीत्र गायो, भीत्र गायो भने को क्ये हो, उसको इंद्रिय हरूले बाईर को बिस्य हरू देखते हरना बंदा गरे, आखा बंदा गरे, भीत्र फारिक्यो, अब भीत्र पने दुईटा इस्तिती छा, एउटा बिचार को इस्तिती छा, अब बिचार चाई काईले शकारात्मक, काईले नकारात्मक, दुवई प्रकार का बिचार हरू आउँचन, भीत्र आखा बंदार गरेर बस्ता खेरी पने नकारात्मक बिचार हरू आयको छा भने, तेसले उर्ज प्रेम भाब भक्तिभाब शकारात्मक विचारारू को छेत्र होंचे मानमा तेस्मा गवाय भने चें उर्जा को खपत कम हुदे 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 जांचे रह यवटा इस्थिती इस्थुछ जहां बेकती ती मन का बिचार लापने छोड़ दियो सामन नेवस्तामा जिय होंचा होश माने आपनो याद गान थाले उ मच्छु आपनो उनुको बोदमा इस्थेर भायो बिचार लापने बेवास्ता घर दियो बिचार पटि आपनो चेतना लाएना आपनो उनुमा केंदृत भायो मने अब उद्ते जाना पूरेई निवना होंदे हुदे जांचे कम होदे जाणश, किना भने आपनू बोद मा कुनए प्रकार को उत्ते जाना बनावने बिशाय हरु होदे रन बिशाय हरु याता आуска खोले पचे बाइर देखेंचन, याता आखा बंद दा गरी पचे मनमा बिशाय देखेंचन मन लइ पने चोड़े र जमे बेखती चेटानामा इस्थेर होँचा, तो अबस्तामा स्वासको गति अत्यनते कम होँचा, किन बने बेखती इस्थेर भायो उत्ते जना रहे ना, प्रभाब रहे ना, कुने ज़ते बिसेले उसलै प्रभाबित गरे ना, वो आपनो मूल शोभाव तिरे फर्कियो, मूल केंद्र तिरे फर्कियो यो अवस्तामा ओक्षिजन को खपत अत्य दी कम हुँँछा रः स्वास को गती कम हुँँणा शुरुगर्छा जब बेक्ती इस्तिर हुदे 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 जान्चा स्वास को गती 10-12 पर मिनेट एक मिनेट मा 10-12 पर पतक मात्राई स्वास रेने इस्तिती बन्चा अजब बेक्ती इस्तिर हुदे हुदे गायो आठ देखी 10, छा देखी 8 यशरी घर्दे ही घर्दे जान्चा तुपनी, यवळधाता स्वास को स्वास्रेने गदी ने घटियू आरको कुरा मात्रा गदियू थोरे स्वास लेपुगयो अब उसको स्वास चले को चाकी चायना तुपनी थाया हुदे हीना बाइर बड़े हैडदा खेरिता धड़कन पनी चले चायना स्वास को गति पेट फूलने, खुम्चेनी भायो को सहीं याद हुदें स्वास फेरेको पनि अनुभव गण शकीं ना, अथब बाहर बटा ऐरना साकीं ना तयाती विस्तार स्वास चलछ रद यती विस्तार स्वास चले बेकती तेती नी बड़ी आनन्द मा जान्छा जती आनन्दित हुदेई गयो तेती स्वास कम होदेई जान्छा तो आनन्द चे उत्ते जाना को आनन्द है ने फेरी उत्य ज़ना को आनंद में स्वासको गती बड़ाओं छा गटाओं ने आई ना तरहा सांति बाटा उत्पती हुने आनंद, सांती को आनंद में छईं, स्वासको गती कम हो देए लेर जान छे योगी हरू एक मिनेट मा एक देखी तीन पटक मात्रई स्वासन अभस्तामा पनी पुगन साख्षान। तेती गईरू इस्तिति मा पुगे को अभस्तामा चाहिए थोरे अक्षिजन भाय को ठाउमा पनी लामुश्चमाई सामन बैक्ती बासना साख्षा। योग मा प्राण भायू को खपत को कुरापाओ। अब ऑक्षिजन उर्जा र प्राण उर्जा मा फरक्षे छा। ऑक्षिजन उर्जा हामी बनस्पती हरुवाट पाउंचा। प्राण उर्जा चाहिए यो अस्तित्तो यो ब्रह्म्भांड मा पूरे ब्याप्त चाहिए को छा। प्राण उर्जा ब्रह्मांड बट जरी रहे को चा, पूरे ब्रह्मा मा ब्याप्त चा, यो प्राण उर्जा अतिंते गहिरू, अध्यात्म को गहिरू तह संगा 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 सं तो दोनिलाई अनुभब गर्यों कि आनन्दको जर्ना जर्ना थाल्चा आप भित्रा आनन्दको रश्धार बहाना थाल्चा यो प्राण उर्जा हो यो प्राण उर्जा नभाइकना कुनेपनी बेक्ती जिवित रहना साख देना जसरी ऑक्षिजन उर्जा नभाइकना जिवि अब इसको आत्म संगा चेहीं किस सम्मंद चाता बनने अरको प्रस्न चाता हावा को अथवा प्राण दायुको अक्षिशन उर्जा को आत्म संगा किस सम्मंद चाता स्वास शरीर रा आत्म विचको पूल हो स्वासलाई समातेर बेक्ती आत्म तत्यमा पुग्ण साक्षा स्वासलाई समातेर तो परम संथीमा उपलाब्द होना साक्षा स्वास को याद गर्धा गर्दै बेक्ती स्वास बंदापने गहिरू जहां बटो स्वास ने छेमाता उत्पती हुन्चा जहां जह संगह अंतिम जहां स्वास जोडिये कोछा तो जोड़ समान पफग्ण साखोचा तो सहले साधनागर्ने बैक्तियरू योग गर्ने बैक्तियरू ले स्वासलै चाने ध्यान को लागी ध्यान गरनों में अरुकुरा छोड देहू स्वास्मा ध्यांदें। जहां नहां चेतना को प्रकास परश, तहहां बस्तू मतू प्रकास सेच दिन्चा, नहां नहां छेतना को प्रकास प्रॉपरगरिक हैं यह भर अवनतू नहां अवनता काम ज़िया मिरो मन कते-खें अम्त गलै को सबस्वी स हरता तीन रहा हमरो मस्तिक्स, हमरो मन प्रभावित हुँच, फेरी हमिन मन के दुनिया में चलना फाल छो अब जसली तुछ बाइर बिसे मा जाने चेतन लाई फरकायो, आपुती रा फरकायो अब मा कुनही पनी बिसे लाई जान्नमा मेरो ध्यान लगाम दीना मेरो ध्यान स्वास मा लगाँछू, स्वास मा जानना मा लगाँछू मेरो आखाले पनी स्वास चली रहे को चली रहे को स्वास लाई हेर चा अब और विशा हेर दिना आखा बंद गर चू बंद आखाले देखेने जुन आखा चा आरको आखा ते स्वर आखा, तू आखाले मा स्वास लाई हैर चू, आखा खोले रा स्वास देखने सकते ना ठीक छा, आखा बंद करे रा मेरो आउधे जहने गरने स्वास लाई हैर चू आखालाई पने स्वास मा फरकाई। स्वास भीत्र जादा बाईर जादा जुन आवाज आउठा, स्वास को कई गथिमां आवाज होनछ़, को आवाज्चे स्वाँचु। भीत्र स्वास गायो बहर गायो अब मेरू पूरा स्वान शुनाई स्वास्व मात्रे हुँचा मो कुनेपनी बाईये बीशव अब सुन्दीन मात्रे आवदहिये जादे स्वास को आपनु स्वाध हुँछ स्वास भीत्र गायो एक प्रकार को स्वाध आउँछ स्वास बाईर जादा पनी स्वाध आउँछ अब मा स्वाध दिन्चु भने स्वास को मात्रे लिन्चु अरुकुरा को स्वाध मा मेरो ध्यान हो देन पुरा मेरो स्वाध लिने स्वाध माता पूरा स्वास मा लगाऊंचु स्वास को स्वाद होंच बंदा अईले हामेले अच्छम मा लागला स्वास को पने काई स्वाद होंच रहा बनने लागला तरह होंच गरे रहे रोंगला प्रयोग गरे रहे रों स्वास को पने स्वाद होंच अत्यनते मिठो होंचा जती जती हमी स्वास मा गहिनिदे जानचा तेती तेती स्वास को स्वाद मिठो होंदे जानचा यती जीवरो मा इस्तु गजब स्वादा होंचा जसलाई दिभ्य स्वाद भनेंचा और स्वास को गंद होंचा आप बहन दोट ये लाग के strip स्वास को आपनु गंद चे मुदे ना तोरह स्वास में मिशेर भाईर क्यक गंद आये भने तो महसुसद भायक होला है भनने है मिला लाग वह ना स्वास को गंद होंच दिब्बे सुगंध भनें छ इस तो मिठो सुगंद तनी थोरै है ली आली सुहंदा है ना, स्वास को शुगंदा ए्टी धेरे है है次 कि कसे ले सुगंदह में को, कुलम पूरैस्ल पुरैस्पुरैस्टी और यवी जगत लाइ भार दियो, यी यॱरिश पूलै सुगंद़ुका है ना, सारा जगत ढाक्यो जस्तू अली अली सुगंदा है ना पूरे सुगंदा पोखी दियो हावा मा कसले जस्तू तेत्ती धेरे सुगंदा को अनवाब होंच जब हामी स्वास को गंदा लेना थाल चाँ गजब सुगंदा स्वास को गंदा होंच श्वास को श्वाध होंचा आनि आरको इस्तपरिशा जब मेरु श्वास भित्र गायो बाईर गायो तु श्वास ले कहा कहा चुन चाता भित्र जादा खरी मेरु चालला कहा कहा चुन दे भित्र गायो कहा समन चोयो ता भित्र स्वास जादा चुन ता हावाले चोयो कहा समन जो छोद ही गय बेटर गाता पर कनेनागी हूस है। ते वहर रिश्य हरु हिमालम गर तपस्य गरे कारण केथिव मने हिमालम चीष्व हुंचा म आपनो स्वास्मा केंदृत चित तलाई केंदृत गरदा करी तुछ ताथ तुछ चीष्व पने थाप आमा सक्षव की चगदी ने तुछ बिलामा पने बाईर को चीष्व को मतलवई भायना यत्ती वित्र धियान गयो स्वास्मा कि बाईर चीष्व चकी ताथ याद पने भायना बने अनि यो साधना पूर्ण भायो अथवा अभ्यास पूर्ण भायो बनने बुजिन छा तुछ लागी वाहरोली प्रहत्न गर्नुभू अनि कती मानी चरूली पंच अगनी तापेर अपनी ध्यान गर्नुभू तुछ अर्थ ताथो देरे आम दाहरी पनी अगनी अगनी प्रशागर अपुछ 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 नको लागी, तेस तो प्रकार को साधना बिदियरू प्रयोग गरिये। अब येशको अर्थ क्यो बने हामरा पांचे उटा इंद्रियेहरू जो बाईर का विशयेहरू जान दते ती संपूरा इंद्रियेहरू लाई आफूतीरा फरकार स्वासमा लगायो जसले। विशयातीत भायो आवा, मन, तो अबस्तामा जहां विशये केही पनी रहेना मात्रई स्वास रायो, अनी था हुंचा स्वास के संगा जोडियारेचा, स्वास तो मेरो स्वास तो मौन तो परम सांती संगा जोडिये कुरेचा, मेरो आफनो आत्मा तत्तु मेरो बोद संगा जो आपनो बोद मा उपलब्द हुन्छा जब बेक्ति आपनो आत्मा तत्तो मा स्वास बट पुक्षा आत्मा जहां चा तेही नजीक नही परमात्मा चा आत्मार परमात्मा को धेरे ठूलो दूरी चाहिना जुन बेक्ति आत्मा ज्यानमा गयो उता परमात्मा ज्यानमा अब उप प्रभ्रवार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार् प्रयास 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 प्रया परमात्म को अनुभूती प्रयाश द्वारा इच्छा द्वारा हो दे हो देना। अपा पहुच मुनशमन माते चाए। हमे अइले म म बननल गशेलेश ओदयो। म म को हूँ आत्मा हूँ, है ना हमेले आत्मा उत्मा थाच भी रिवल्ना ay्ज। अइली को म म बनेको विष 여자 म महन हूँ इक्षा हूँ इक्षा हरुको सवमुहला एमे म महनचाउं example मलाय इस्तो लाग़, मलाय लाग़, लाग़ को तब मनलाय होनी, तब हमी क्ये भन्छों, मलाय खाना मन लाग़, खाना मन कल्लाय लाग़, मनलाय लाग़, इच्छालाय लाग़ होनी, मलाय लागय होरा, मलाय तब कही लाग़ देना, लाग़ इच्छालाय, इच्छालाय ने हम मन भंचल भय को प्राग्द कि अगवा करकाद कैरी करें अन्माग्छेश च्छिया ठाग्रामाट प्राप्थ इच्छा समाप्त होनु भानेको अईलेको मा समाप्त होनु अईलेको मा को मृत्य होनु पर्षा परमात्मा दर्शन को लागी आरको मा को उधाय होन्छा जब यो मा मर्षा आरको नया मा को जन्मा होन्छा तियो नया मा को जब जन्मा होन्छा अनि मात तै परमात्मा दर्शन होंचा तेस कारणले यो स्वासले तो मा को मृत्यु समन पूर्यावन सकने सामर्थे राख्षा जहां मा सकींछु मेरो नया जन्मा होंचा जिवुदै नया जन्मा होंचा अईले को अईले यह चेले जहां समन मन चा तेहां समन बंधन चा जहां मन समापत भायो बेक्ति मुक्त भायो परमात्मा चेत्रमा उपलबद भायो यह हो मुक्ति रहां यह मुक्ति समन को यात्रा स्वास बटा होना सक्षा तेस कारण स्वास स्थरवाधिक महत्त पूर्ण चा देवस्थापन मनव मनो विज्ञान सनातन रना विंतम को संगम जीवन विज्ञान